ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रु सादर जैसी क्रश्न हमारे यूट्यूब चेनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारिधर मेंदर शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशिफल यह राशिफले 25 अक्टोबर 2030 बुद्वार का दिन है आश्विन महा के शुक्लपक्ष की एका रशी ती थी है इस दिन पापांकुशा एका रशी का महा परवर हेगा तो आप सभी को और आपके पूरे परिवार को एका रशी महा परव की बहुत बहुत शुक्कामनाई और बढ़ाया भगवान स्री लक्षमी नराण जी का भरपूर आशिरवाद आप सभी के जीवन पर सदेव बना रहे आप सभी सुखी रहें स्वास्त रहें व्यास्त रहे अगर किसी कारण वस उत्तर दिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा अवश्यक हो तो धनिया खा करके यात्रा का अरंब कर सकते हैं राहुकाल जो की दो पहर 12 बजे से लेकर के 1 बजे के 30 मिनिट तक रहेगा यहने 12 से डेर तक राहुकाल का समय रहेगा इस दोरान कोई भी शुबकार्य मंगलिक कार्य आपको संपन्न नहीं करना चाहिए हलाकि राहुकाल का निरने आप अपने एक्षेत्र के पंचांग अठवा केलेंडर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई चेत्रों में माना जाता है और कई चेत्रों में नहीं भी माना जाता है। चेत्रों में माना जाता है और कई चेत्रों में माना जाता है। तो बुधवार का दिन है और बुधवार के दिन सुबह चे बजे से लेके नो बजे तक लाव और अम्रत का चोग्रिया रहेगा। तथा उसकी बाद साड़े दस से लेकर के दो पहर बारा बजे तक शुब का चोग्रिया रहेगा। इस दोरान आप कोई भी शुब कारी करेंगे, मांगलिक कारी करेंगे तो आपको अधिक से अधिक फाइदे का संयोग बन सकता है। अब हम आपको मेश से लेकर के मीन सभी बरा राशी वालों का दैनिक राशी फल पताने जा रहे हैं। हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अंत तक देखिएगा और देखने के बाद अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश रासी की। अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की। या रिष्टेदार से मामूली बात को लेकर के वैचारिक मदवेद उत्पन हो सकते हैं। इसलिए किसी भी बात को ज़्यादा तूल न दे। और उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि आफ सफेद रंग की कोई भी मीठी वस्तू जैसे मिस्री या शकर खाकर के घर से निकलते हैं। तो आप का देन शुफलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक छे होगा। भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा। अब हम बात करते हैं मितुन राशी की। घर में रिष्टदारों का या महमानों का आगमन होगा। तथा आपसे विचारों का आधान प्रदान घर के वाटावरन को खुश्णुमा बनाएगा। अपने महत्तुपूर्ण काम आप निप्टाने का प्रयास करेंगे। युवा पाएंगे। और उपाई के रूप में हरी सबजी का डान करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक आठ होगा। भागिशाली रंग आपका आसमानी होगा। अब हम बात करते हैं करकराशीगी। मन और अंजन और हास परिहास में आपका समय वितीत होगा। हलका फुलका आराम करने का आउसर भी आपको मिलेगा। उर्जा से आप भरपूर महसूस रहेंगे। घर की जर्वत संबंदी कारियों में आपकी विस्तता बनी रहेगी। बच्चों के साथ उनके क्रिया कलापों में रुची जाहिर करना उनके आत्म इश् को और अधिक बढ़ाएगा। घर की किसी महत्वपूर्ण वस्तू के खोने या चोरी होने की संभावना है किसी पर इलजाम लगाने से पहले अच्छी प्रकार से परताल अवश्य करें और अपनी वस्तू को संभाल कर रखें। ओफिस के कुछ कामों को घर पर भी समय आपक के रूप में भगवान गनेश जी के मंदिर में यदि आप लड्डू चड़ाएंगे तो आपका दिन शुप्फलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक तीन होगा। भागिशाली रंग पीला होगा। अब हम बात करते हैं सिंग रासी की। पारिवारिक सदस्यों की सुक्स विधाओं का ध्यान रखने के प्रति आपका पूर्ण समर्पन भाव रहेगा। किसी सामाजिक गतिविधी में आपका महतुपूर्ण योगदान होने की वजह से आप सम्मानित होंगे। कोई आर्थिक परिशानी होने से आपके मित्र आपकी मदद के लिए ततप होगा और उपाई के रूप में घर से निकलते समय एक लॉंग या फिर इलाईची खाना आपके लिए शुप्फलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका कैसरिया होगा। अटके हुए रुके हुए काम भी आपके पूर्ण हो जाएंगे। रुका हुआ पैसा भी आपको अचानक प्राप्त हो सकता है। कोई अचानक ऐसी खुशकबरी मिलेगी जिसका बहुत दिनों से इंतजार था। उस कारण से परिवार में अच्छी खुशियां व्याप्त ह होगी। और किसी अंजान व्यक्ति के विवाद में बिल्कुल न पड़े। क्योंकि उसकी वजह से आपको परिशानिया उत्पन हो सकती है। उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि आप मिठाई के रूप में कोई भी मीठी वस्तु खाकर निकलते हैं तो आपका दि अतिविधी में दिल के बजाए दिमाग से काम लेना आपके लिए अधिक फायदेवन साबित होगा। निकट संबंदियों के साथ प्रापर्टी को लेकर गंभीर और लाब दायक चर्चा होगी। घर में कोई धार्मिक आयोजन संपन्न हो सकता है। काम की अधिक्ता की वज निश्यक होगी तथा सकारात्मक लोगों के साथ चर्चा करेंगे तो निश्चय ही आपके स्वभाव में एक सकारात्मक आपको नजरिया महसूस होगा। और उपाई के रूप में भैवान विश्णुजी के मंदिर में कोई भी फल चड़ाना आपके लिए आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा। अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासी की। घर के बड़े बुजुर्गों तथा वरिष्ट व्यक्तियों के साथ कुछ समय आपका वेतित होगा। उनके अनुभवों को आत्म साथ करना आपक तनाव को अपने उपर हावी न होने दे। परिवारिक व्यक्तियों का उचित सहयोग आपको चिंता से मुक्त रखेगा। अर्थिक स्थिति में सुधार होगा, धनलाब होगा, नए काम की आप योजना बनाएंगे। तथा जो काम बहुत दिनों से अधूरे या अटके साबित होगा, आपका भागिशाली अंक नो होगा, भागिशाली रंग आपका लाल होगा। अब हम बात करते हैं धनुराशी की, राजनितिक गति विधियों से जुड़े मित्र आपके लिए बहत्त पूर्ण साबित होगे, तथा उनके साथ लाबदायक मुद्दों पर वि साइदा उठा कर आपको नुकसान पहुचा सकता है, बच्चों की गति विधियों पर तथा उनकी संगत पर आपको नजर रखना बहुत आवश्यक होगा, और उपाई के रूप में यदिया भगवान विश्नुजी के मंदिर में कैसर या हल्दी चड़ाएंगे तो आपका अब हम बात करते हैं मकर राशी की, सामाजी कारिकरताओं के साथ उनकी गति विधियों में पूरा सहयोग करना आपको महत्वपुर्ण मुकाम हासिल करवाएगा, आपके व्यक्तित्व के सामने आपके विरोधी परास्त हो जाएंगे, कहीं से कोई ऐसी खुशकबरी मिलेग जिससे परिवार में खुशियों का माहौल निर्मित होगा, कोई भी योजना बनाने या क्रियानवित करने से पहले पुनर विचार करना बहुत आवश्यक होगा, और उपाई के रूप में भगवान हनुमान जी के मंदिर में एक नारियल चड़ाना आपके लिए शुफलद कारियों में व्यतित करेंगे, इसाई संपती भूमी भवन वाहन संबंदी कारिय भी आपके संपन्न हो जाएंगे, घार परिवर्तन की आप योजना बना सकते हैं, कोई शुब और मैंगलिक कारिक्रम भी आपके मन में चलते रहेंगे, जिनके विशय में आप कुछ कारिय भ आपको परिशान करेगी, कोई खुश खबरी ऐसी मिलने वाली है, जिसे आपकी चिंताएं लगभख समाप्त हो जाएगी, उपाई के रूप में यदि आप काले तिल शंकर भगवान के मंदिर में चड़ाएंगे, तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा, आपका भाग हो जाएंगे, अधिक समय आप जो है अपने क्रिया कलापों में वेतीत करेंगे, रुके हुए अटके हुए काम आपके परिवार के सायोक से संपूर्ण हो जाएंगे, भावनात्मक संबंद और अधिक मजबूत होंगे, आपकी जो शंकालू या जित की प्रवत्ती है, उसक भागिशाली रंग आपका औरेंज होगा, तो मित्रो या बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपायत अथा भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको बताए हैं, हमारी इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, कमिन करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अभशकर लीजिए, आपको और आपके पूरे परिवार को साधर जैसी कृष्ण साधर धन्यवाद